हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो अवाई YouTube चैनल आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं मिचल फंड के बारे में यहां पर आपको क्या होता है कई बार कंफ्यूजन होता है कि हमें इस मौल के फंड, मिट के फंड या फिल लार्ज के फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए तो इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैंने सुच आपके लिए एक डेडिकेटेट वीडियो बनाना ज़रूरी है ताकि आपको समझ में आ जाए कि आखिरा में इन्वेस्ट कहां प सब्सक्राइब करना चाहिए अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं इसके लिए मैं आपको सीधा साब को मैं इंडेक्स का चार्ट दिखा देता हूं जहां पर आप यहां पर यह पूरा का पूरा चार्ट देख सकते हो कि किस ग्रोथ से यहां पर जो निफ्टी स्मॉल के 250 का इंड की तो आपको भी पता होगा कि जो एवरेज रिटन है अगर आपको 15% compound interest मिलता है compound return मिलता है तो वह आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा माना जाता है अगर हम बात करते हैं स्मॉल कैप मिर्चल फंट की तो यहां पर अगर आप अच्छे मिर्चल फंट जूस करते हो तो average return 20% के आसपास का मिल सकता है यह मैं past data देखकर बता सकता हूं क्योंकि future किसी ने भी नहीं देखा है अब हम बात करते हैं आपके लिए कौन सा ऐसा मिर्चल फंट होने वाला है जहां पर आपको अच्छे return मिल सकते हैं तो यहां पर मैं बात करने वाला हूं UTI small gap fund के बारे मे यहां पर मैं आपको पूरा का पूरा data दिखाने वाला हूं और आपको भी अगर इसमें invest करना है तो आपको पूरा का पूरा data analysis अपने आप करना पड़ेगा उसके बाद ही आप invest करिएगा यहां पर मैं बात करता हूं अगर इसके returns की तो all time data में आप देखोगे 27% के return देख करना चाते हैं तो 500 रुपए से शुरू कर सकते हो फंड साइज की बात करते हैं तो 3736 करोन का इसका फंड साइज है इसका काफी बड़ा हो चुका है already बात करते हैं holdings की तो आप देख सकते हो यहां पर 85 स्टॉक से जिसमें इन्वेस्ट किया हुआ है जिसमें पहदा जाता ह लेग्गेंशचे में ब्लेक संटा है क्रूर्ट वेसस बैंक जिसमें इन्होंने 22.57 का इमेस्ट कीया हुआ है ब्रीगेट इंटर्प्राइज्ब्त द्रिम्ट में 2.56 परषंट का इन्वेहश्मट है चैलेट हो टल्स में आप देखोगे others में 15% services में 13% investment किया हुआ है तो sector wise भी इन्होंने investment अच्छा किया हुआ है इसी के बाद अगर आगे बढ़ते हो तो advance ratio देखना बहुत जरूरी है तो risk ratio आप देखोगे alpha 4.32% beta 0.71% है 5% के आसपास का alpha जो होता है वो काफी अच्छा माना जाता है beta 0.71% जो की काफी सही है क्योंकि यह risk कम ले रहा है आपको भी यह जिस ध्यान रखने है कि कोई एक ऐसा mature fund जिसका alpha high है beta low है तो वो mature fund आपके लिए ज़्यादा बहतर है compared to other mature funds इसे के लवाँ minimum investment की बात करते हैं तो 500 रुपे से minimum SIP पी और 5,000 रुपे से आप जो है minimum लंसम investment कर सकते हो category average return की बात करते हैं तो आप देखते हो यहाँ पर 27% category average return है तीन साल में बट 25% इस picture fund ने दिये हुए है expense ratio बहुत important है तो यहाँ पर जो आपको expense ratio देखने को मिल रहा है वो 0.49% है ज्यादा तरह आपको जो expense ratio देखने को मिलते हैं वो 0.70% से ज्यादा के ही expense देखने को मिल जाते हैं बट यहाँ पर काफी कम देखने को मिल रहा है exit road 1% है एक साल के अंदर redeem करने पर otherwise यह भी zero हो जाता है इसी के अलावा आप tax देखते हो और यहाँ पर अगर आप SIP करते हो तो मैं आपके सामने एक data दिखा देता हूँ आप minimum अगर 5000 रुपए के SIP करते हो और जैसा कि यहाँ पर return आपको देखने को मिल रहा है 27% मैं 26% के भी return लेकर चलता हूँ और यहाँ पर मैं time period 20 साल लेकर चलता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि 12 लाग रुपए आप इंवेस्ट करते हो जिसकी value 4 करोण निकल कर आती है बट अगर आप SIP 5000 रुपए की नहीं करते हो minimum 500 रुपए की SIP आप वही चालू करते हो तो आप देखोगे कि एक लाग 20 साल रुपए आप टोटल इंवेस्ट कर रहे हो 20 सालों में जिसकी value 40 लाग हो जाती है अगर आप 5000 रुपए की करोगे तो आपकी value 4 करोण हो जाएगी आने वाजे 20 सालों में अगर आपको same return देखने को मिलते है तब के लिए मैं बता रहा हूँ इसका return कुछ भी हो सकता है यहां पर अगर आपको इस मिचल फंड के अंदर इंवेस्ट करना हो तो आप आराम से कर सकते हो बट उससे पहले आपको अपनी जरूर करनी चाहिए यहां पर आपको हर एक चीज़ जो की अच्छी देखने को मिल रही है औरेड़ी यह फंड अभी बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है नया है और आपको ही पताए कि एक अच्छे फंड में आप जब इस्टार्टिंग टाइम में ही इन्वेस्ट करते हो तब आपको ज्यादा प्राफिट होता है उमेद करूंगा मेरा यह वीडियो आपको पसंद आएगा मेरा यह वीडियो का ऐसा जगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं इसी तरह के इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों